इस महीने में रियलमी ने दो प्यारा सा फोन को लॉन्च किया है, एक जो है Realme 11 Pro और दूसरा जो फोन है Realme 11 Pro Plus। दोनों फोन में बहुत कुछ सिमिलर है, इसलिए तो बहुत सारे दोस्त कंफ्यूज है ये दोनों फोन लेकर। आज इस वीडियो में दोनों फोन के बीच डिटेल कंपेयर करके आपका कंफ्यूजन को क्लियर कर दूंगा। चलिए दोस्तों, कंपैरिजन शुरुआत करता हूँ दोनों फोन की डिस्प्ले से। डिस्प्ले की साइज की तरफ देखा जाए दोनों फोन आता है 6.7 inch full HD plus AMOLED panel के साथ। दोनों फोन में कर्व डिस्प्ले है, डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन बहुत ही छोटा रखा है। दोनों फोन में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। यूट्यूब पर आप 4K video दोनों फोन में देख सकते हो, लेकिन दोनों फोन में 4K video अटक अटक के चलता है। 915 निट्स का ब्राइटनेस है, आप डायरेक्ट सनलाइट में आराम से दोनों फोन को यूज कर सकते हो। अब यहाँ पर जो वीडियो देख रहे हो वो फुल एच डी 60 एफपीएस में चल रहा है। यहाँ पर आप देख लीजिए कलर कॉन्ट्रास्ट डिटेलिंग के वाइज यहाँ पर दोनों फोन में इतना ज्यादा डिफरेंस नहीं है। डिस्प्ले जैसे सिमिलर है, यहाँ पर परफॉर्मेंस भी सिमिलर है। दोनों फोन में है डायमेंसिटी 7050 चिपसेट, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है, 6 नैनोमीटर पर बना हुआ है। दोनों फोन का अंतुतु स्कोर ऑलमोस्ट सिमिलर आता है। नॉर्मल यूज के लिए आप ये दोनों फोन से कोई भी एक फोन को ले सकते हो। ऐप ओपनिंग बहुत ही फास्ट होता है दोनों फोन में। गेमिंग परफॉर्मेंस भी दोनों फोन में ऑलमोस्ट सेम मिलता है। बीजी में जैसा गेम आप 60 एफपीएस में दोनों फोन में खेल पाओगे। जायरो का परफॉर्मेंस भी अच्छा मिलता है। अगर आप लॉन्ग टाइम तक गेम खेलोगे तो दोनों फोन हीट करता है। ऐसे भी दोनों फोन का बेस वेरिएंट का रैम जो स्टार्ट होता है एट जी बी रैम से, L P D D four X का रैम है और U F S three point one का स्टोरेज टाइप दोनों फोन में है। रैम मैनेजमेंट दोनों फोन में ऑलमोस्ट सेम मिल जाता है। लेकिन दोस्तों कैमरा में रियलमी ने बहुत ज्यादा अपग्रेड किया है। Realme 11 Pro में है डुअल कैमरा सेटअप, प्राइमरी जो सेंसर है 100 मेगापिक्सल और एक 2 मेगापिक्सल है। हाँ जी दोस्तों, इसमें अल्ट्रा वाइड सेंसर नहीं है। और Realme 11 Pro Plus में है 200 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड के लिए और एक 2 मेगापिक्सल है। दोनों फोन में वॉइस भी है। दोनों फोन की प्राइमरी मेगापिक्सल में तो डिफरेंस है, तो मैं पहला बात करना चाहूंगा कुछ स्काई की फोटो से। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कलर कॉन्ट्रास्ट दोनों फोन में ऑलमोस्ट सेम आ रहा है। कुछ पेड़ पौधा का फोटो भी दिखा रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो कलर कॉन्ट्रास्ट के मामले में इतना ज्यादा मेजर डिफरेंस नहीं है। डिटेलिंग में आपको डिफरेंस दिखाई देगा। जब ह्यूमन फोटो की बारी आता है, यहाँ पर मुझे 11 Pro सबसे अच्छा लगा। ये जो फोन है स्किन टोन को बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है और Pro Plus स्किन टोन को रेट कर देता है। लेकिन जब आप पोर्ट्रेट मोड में स्विच करोगे, Pro Plus में टू एक्स जूम हो जाता है और जो फोटो खींचता है दोस्तों बहुत ही अच्छा मुझे लगा है। ऐसे भी Pro Plus में है 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, प्रो में है 16 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा। यहाँ पर मेगापिक्सल में जैसे डिफरेंस है, यहाँ पर ऑब्वियसली आपको क्वालिटी में भी डिफरेंस मिलेगा। डायनामिक रेंज को बहुत ही अच्छी तरीके से Pro Plus मैनेज कर लेता है। कुछ फोटो में जूम करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पर मेगापिक्सल ज्यादा होने की वजह से Pro Plus में जो डिटेलिंग है आपको अच्छा मिलेगा। अब एक चीज नोटिस करिए, मेरा टी शर्ट का कलर को दोनों फोन अलग तरीके से प्रेजेंट कर रहा है। Original colour pro plus present कर रहा है। प्रोटेन मोड पर भी मैंने फोटो खींचा था, बैकग्राउंड को दोनों फोन ठीक ठाक तरीके से ब्लर कर लेता है और इस डिटेक्शन को भी ठीक ठाक तरीके से मैनेज कर लेता है। दोनों फोन की बैक कैमरा से आप 4K में 30 एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे, लेकिन ये जो वीडियो सैंपल आप देख रहे हो ये फुल एच डी 60 एफपीएस में रिकॉर्ड हुआ है। ऑब्वियसली दोस्तों दोनों फोन में OIS है, लेकिन प्रो प्लस में वीडियो जो है अच्छा स्टेबल रिकॉर्ड करता है। ऑटो फोकस के मामले में दोनों फोन मस्त है और लाइटिंग पोजीशन को दोनों फोन बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है। सेल्फी कैमरा वीडियो सैंपल में आपको स्टेबलाइजेशन नहीं मिलेगा, लेकिन ज्यादा डिटेलिंग, ज्यादा लाइट को कैप्चर करता है प्रो प्लस। डिजाइन में नो डाउट दोनों फोन सेम डिजाइन लेकर आता है। मेरे पास दोनों फोन का अलग अलग कलर है, इसलिए मुझे डिजाइन में फर्क आ रहा है। अगर आप ये दोनों फोन से कोई भी एक फोन लेना चाहते हो तो मैं कहूंगा ब्लैक कलर छोड़कर आप दूसरा कलर को परचेस करो, उसमें आपको लेदर फिनिशिंग मिलेगा और अच्छा बिल्ड क्वालिटी भी मिल जाएगा। मेरे पास जो Realme 11 Pro है, नो डाउट देखने में काफी प्यारा सा फोन लगता है, इसका बिल्ड क्वालिटी भी सॉलिड है। हाँ दोस्तों, डिस्प्ले का साइज बड़ा होने की वजह से अब एक हाथ में यूज नहीं कर पाओगे, लेकिन भाई इसके पीछे की तरफ जो लेदर फिनिशिंग है वो प्रीमियम फील देता है। प्रो प्लस से प्रो में कैमरा का बम्प स्लाइडली छोटा भी है। अगर आप ब्लैक कलर लेते हो तो आपको बहुत सारा कॉम्प्रोमाइज करना होगा। जैसे कि मेरे पास 11 Pro Plus है, इसके पीछे की तरफ मैट फिनिशिंग मिलता है, उंगली का निशान थोड़ा बहुत चला आता है और इसका बैक पैनल पीछे से दब जा रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हो। और इसका कैमरा का बम्प तो पहले से बहुत ज्यादा बाहर हुआ है। दोनों फोन में कर्व डिस्प्ले है, सेंटर पंच होल है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है जो हर बार एक्यूरेट और फास्ट काम करता है। दोनों फोन में एंड्रॉइड 13 है, Realme UI 4.0 है। Realme UI 4.0 के बारे में बात किया जाए तो दोस्तों ढेर सारी एड्स मिलता है, लेकिन अच्छा अच्छा फीचर्स के साथ आता है। अगर आप इस यूआई को अच्छी तरीके से कस्टमाइज कर लेते हो तो आपको अच्छा यूजर एक्सपीरियंस मिलेगा। दोनों फोन 5G phone है, दोनों फोन में 9 बैंड्स 5G है। दोनों फोन में आप SD कार्ड को यूज नहीं कर पाओगे। दोनों फोन में 3.5 mm ऑडियो जैक नहीं है। डिफॉल्ट दोनों फोन आता है गूगल डायलर के साथ। अगर आप दोनों फोन का कॉल रिकॉर्डिंग अनाउंसमेंट डिसेबल करना चाहते हो तो आपको प्ले स्टोर से ओ डायलर एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा। ऐसे भी दोनों फोन में डुअल माइक है, नॉइस को बहुत ही अच्छी तरीके से कैंसिलिंग कर लेता है। हैप्टिक फीडबैक के मामले में Realme 11 Pro Plus मुझे सबसे अच्छा लगा है। दोनों फोन में डुअल स्टीरियो स्पीकर है, फुल वॉल्यूम में म्यूजिक सुनोगे दोनों फोन वाइब्रेट करता है, लेकिन स्पीकर का क्वालिटी अच्छा निकल कर देता है 11 Pro Plus। दोनों फोन में 5000 mAh की Battery है, 11 Pro Plus में है 100 वाट का एडेप्टर। ये जो फोन है 33 मिनट में फुल चार्ज हो जाता है और 11 Pro के साथ इनबॉक्स आता है 80 वाट का एडेप्टर, लेकिन ये जो फोन है 67 वाट का चार्जर को सपोर्ट करता है। 40 टू 50 मिनट के अंदर ये फोन भी फुल चार्ज हो जाता है। मैंने ये दोनों फोन का डिटेल में Battery ड्रेन टेस्ट किया था तो यहाँ पर विनर था 11 Pro Plus। अगर आपको फास्ट चार्जर के साथ साथ अच्छा Battery बैकअप फोन लेना है तो आप 11 Pro Plus की तरफ देख सकते हो। चलिए दोस्तों, आप सीधी सी बात करते हैं ये दोनों फोन से कौन सा फोन बेस्ट होगा और कौन सा फोन आपको लेना चाहिए। दोस्तों दोनों फोन की फीचर्स की तरफ देखा जाए, बहुत फीचर्स के मामले में दोनों फोन जो है सिमिलर है।
कुछ कुछ चीज़ों के मामले में Realme 11 Pro से 11 Pro Plus में थोड़ा सा बेहतरीन देखने को मिलता है, जैसे कि इसका कैमरा मेगापिक्सल ज़्यादा है, इनबॉक्स ज़्यादा वाट के एडेप्टर के साथ आता है, हैप्टिक फीडबैक इसमें थोड़ा सा बेहतरीन मिल जाता है और इसका स्पीकर का क्वालिटी भी अच्छा है। अगर आप ये सब कुछ लेना चाहते हो तो आपको ज़्यादा पैसा पे करना होगा, तो आपके लिए Realme 11 Pro Plus सबसे अच्छा हो जाएगा। अगर आपका बजट टाइट है, अगर आप ये सब कुछ कंप्रोमाइज कर सकते हो जो इसमें मिलता है, तो आपके लिए Realme 11 Pro सबसे अच्छा रहेगा। दोनों फोन ऑलमोस्ट सेम है, थोड़ा बहुत फीचर्स डालकर इसको लॉन्च कर दिया है और इसका प्राइस भी थोड़ा सा हाई कर दिया है। मैंने आपको आसान तरीके से समझा दिया दोनों फोन के बीच क्या अंतर है, तो अभी आप अच्छी तरीके से डिसाइड कर सकते हो आपके लिए कौन सा फोन बेस्ट हो रहा है। आप भी मुझे Comment में बता दीजिए, मुझे भी पता चलेगा आपके हिसाब से कौन सा फोन बेस्ट हो रहा है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक कर दीजिए। ऐसे वीडियो देखना चाहते हो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। अगर आपने अभी तक Realme 11 Pro Plus के साथ Motorola Edge 40 का कंपेयर वीडियो नहीं देखा तो आप एक बार क्लिक करके वीडियो को देख सकते हो।